Hello dear friends, welcome back दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल DIGITAL MALU में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं BIGHBULL की प्राइस। दोस्तों BIGHBULL की प्राइस जो रात में करीबन 9 बजे इसकी प्राइस थी वो 47 थी और अभी 4 घंटे पहले ही 47 से यहाँ पे 51 हो चुकी है, जो कि आप प्राइस है वो देख सकते हैं। दोस्तों इसकी प्राइस इतनी जल्दी ग्रोथ कर रही है, इसका रीजन क्या है? क्या रियली में ही इसकी प्राइस जल्दी ही एक डॉलर होने वाली है? लेकिन इसमें सबसे बड़ा सवाल यही है कि जब अगर यहाँ पे इसकी प्राइस बढ़ रही है तो LATOKEN पे इसकी प्राइस है वो कब तक बढ़ने वाली है। अगर फ़िलहाल हम बात करें LATOKEN पे इसकी प्राइस की तो दोस्तों LATOKEN पे फ़िलहाल इसकी जो प्राइस चल रही है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। LATOKEN पे अप्रोक्सली इसकी जो प्राइस चल रही है वो करीबन करीबन छः रुपये और सत्तर और अस्सी पैसे के समथिंग है जो चल रही है। लेकिन यहाँ पे इसकी प्राइस है जो इतनी है और वहाँ पे इसकी प्राइस है वो करीबन 51 हो चुकी है। अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि जब इसकी प्राइस यहाँ पे इतनी है तो ये बेनिफिट वाली कोई बात नज़र नहीं आ रही है। सबको आप लोग भी कमेंट करके पूछ रहे हैं कि मान लीजिए आज मेरे पास आ, पाँच हज़ार BIGHBULL है और मैं आज अगर BIGHBULL को बेचना चाहूँ या सेल करना चाहूँ तो कहाँ पे करूँ? अगर मैं इसकी वेबसाइट पे जाके करूँ तो वहाँ पे कोई भी सेल का ऑप्शन नहीं है। यहाँ हालाँकि मैं इसे LATOKEN पर भी सेल, आ, सेल करूँ तो भी LATOKEN पे ऐसा कोई भी ऑप्शन है वो नहीं है। आप लोगों के कमेंट थे। तो दोस्तों ये एक रियली चीज़ है कि अभी तक BIGHBULL को सेल करने के लिए जो सही तरीका है, जो सही प्राइस है, वो कहीं ना कहीं शो नहीं होती नज़र आ रही है। मान लीजिए आप कोटेक्स पर इसको सेल आउट कर सकते हैं, लेकिन कोटेक्स पर आप सेल आउट वही कर सकते हैं जो आपके पास में BIGHBULL डैशबोर्ड पे या फिर वहाँ पे आपने अकाउंट बना के कोटेक्स पे आपने जो बाय किया है वही चीज़ आप वहाँ पे सेल कर सकते हैं। चलिए मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। मान लीजिए मेरे पास में अभी फ़िलहाल ये देख सकते हैं आप यहाँ पे, तो मान लीजिए दोस्तों मेरे पास यहाँ पे BIGHBULL जो Trust wallet में मेरे पास पड़े हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर यहाँ से मैं BIGHBULL को LATOKEN पे ले जाना चाहता हूँ तो मेरे पास क्या ऑप्शन है यहाँ पे? तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन है मेरे पास, यहाँ पे मैं सेंड कर सकता हूँ या फिर रिसीव कर सकता हूँ। तो यहाँ पे आप जाएंगे तो आपको ये बी पी ट्वेंटी ब्लॉकचेन पे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखिए दोस्तों काफ़ी हाँ भाइयों ने जो Trust wallet पे ले रखा है BIGHBULL, उन लोगों के लिए, क्योंकि Trust wallet पे जो पड़े हैं वो फ़िलहाल किस प्राइस में हम काउंटिंग कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमने डायरेक्ट लिया था BIGHBULL के एड्रेस से, तो ये टोकन है वो उसी प्राइस में काउंट हो रहे हैं। तो अगर हम वहाँ पे ले जाएंगे इसको तो देखिए यहाँ पे ऊपर में आपको दिखाई दे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं deposit by address, buy crypto with card, ठीक है। तो हम डिपॉजिट बाय एड्रेस इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको एक यूएसडीटी का ही ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो कि यूएसडीटी में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब हम रिसीव यूएसडीटी एड्रेस हमें रिसीव करना है वहाँ से, तो हम यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे। अब आपके पास में नीचे आप आएंगे तो आपके पास में दो तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, एक USDT wallet ERC twenty, BSC USDT wallet BP twenty, और नीचे आएंगे तो B U S D wallet B P twenty और एक यूएसडी है जो टी आर सी ट्वेंटी पे है। तो हमारा है जो B A P, B E P twenty पे है, तो हम B E P twenty U S D T wallet में जाएंगे। तो यहाँ पे दोनों में आप कोई भी वैलेट है यूज़ कर सकते हैं, बी ई पी ट्वेंटी है दोनों में ही, तो हम इसको यूज़ करना चाहते हैं। तो मान लीजिए हम इसे यूज़ करना चाहते हैं और यहाँ पे हम देखते हैं और यहाँ से इस एड्रेस को हम, ये जो कॉन्टैक्ट एड्रेस है और ये डिपॉजिट एड्रेस है, इसको हम यहाँ से कॉपी करते हैं। हमारा ये कॉपी हो चुका है। अब हम चलते हैं Trust wallet पे। तो हम Trust wallet पे आ चुके हैं। Trust wallet से हमें यहाँ पे रिसीव करना है, तो हम यहाँ पे इसको सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हमें यहाँ पे सेंड करना है। अब आप चाहें तो क्यूआर कोड यूज कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे डालेंगे और यहाँ पे मैक्सिमम आपको एक सौ इक्यावन डालना है और यहाँ पे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों आपके पास में वही एरर, वही मैसेज आके खड़ा हो जाता है, you do not have a smart chain B N B to cover networking piece. तो यहाँ पे हमने लिया है बी पी ट्वेंटी पे जो आपको दिखाई दे रहा है, और ये जो नेटवर्क पीस है वो बी एन बी की है। तो सबसे पहले हमें B N B networking piece के लिए हमें इसी बी एन बी पे हमें एड्रेस पे यहाँ पे डिपॉजिट करना पड़ेगा, क्योंकि जो पीस है वो इसी से ही कटने वाली है B N B to cover networking piece. तो यहाँ पे अगर आप Trust wallet से यहाँ LATOKEN पे लाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे बी एन बी में कम से कम आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके रखना पड़ेगा, यानी डिपॉजिट करके रखना पड़ेगा, तब आपका यहाँ पे जो पीस है वो कटेगी, तब जाके आपका ट्रांजेक्शन है वो सक्सेसफुली हो पाएगा। अब दोस्तों मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में यह बताऊंगा इसे डिपॉजिट करके कि यहाँ पे अगर हम बीएनबी में डिपॉजिट करते हैं तो कितना डिपॉजिट हमें करना पड़ेगा, कैसे हम डिपॉजिट कर सकते हैं इसके बारे में। लेकिन फ़िलहाल हम यहाँ पे ये देखने वाले हैं कि जो हमारे पास Trust wallet पे जो बैलेंस पड़ा है उस बैलेंस को अगर हम किस प्राइस में काउंट कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे आपने देखा होगा जब हमने ये अकाउंट बनाया था तो हमने डायरेक्ट बीएनबी यानी बिग बी के एड्रेस से हमने लिया था उनके डैशबोर्ड से। तो यहाँ पे जब हमने प्राइस बाई किया था तो उसी प्राइस से हमने मिला था। तो डेफिनेटली अभी जो इसकी प्राइस है आपको Trust wallet पे जो बीएनबी की जो अभी चल रही है इसके वैलेट में चल रही है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाली ये वाली प्राइस ही हमें यहाँ पे काउंट होने वाली है। और इस प्राइस में अगर हम काउंट करें तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं फिलहाल इसकी जो प्राइस है वो हम इक्यावन रुपया भी ले लेते हैं। इक्यावन रुपये से अगर हम काउंट करते हैं, हमारे पास जो बीएनबी में Trust wallet पे जो बैलेंस पड़ा है बिग बी टोकन का वो करीबन पाँच हज़ार पाँच सौ और तिहत्तर है। इसको अगर काउंट करें पाँच हज़ार पाँच सौ सत्तर ले लेते हैं, काउंट करते हैं हम इक्यावन रुपये से, तो दोस्तों यहाँ पे अमाउंट बन जाता है दो लाख चौरासी हज़ार और सत्तर रुपया। तो क्या हमें ये जो अमाउंट अगर हम ले जाते हैं ला टोकन पे तो हमें क्या इसी अमाउंट का बिग बी टोकन है वो मिलने वाला है? दोस्तों काफ़ी क्वेश्चन है जो बिग बी ने जो एक एक तरह से हम यूं कह सकते हैं थोड़ा बहुत काफ़ी लोगों को ये उलझा हुआ सवाल लगता है। और दोस्तों मैं आप लोगों को इसके बारे में फुल डिटेल से बताने वाला हूं, क्योंकि मेरी जल्दी ही मुलाकात जो बिग बी के यानी BIGHBULL के ऑफिस में जाके मैं ये सारी चीज़ें हैं जो क्लियर करके, जो डाउट आपके हैं वो क्लियर करके बताने वाला हूं। तो दोस्तों आपको थोड़ा सा इंतज़ार है वो और करना पड़ेगा। और दोस्तों जल्दी ही मैं आपके सारे डाउट क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ। उम्मीद करता हूं कि दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना। चैनल पर पहली बार हैं तुम्हारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं दोस्तों एक नई अपडेट के साथ में, जब तक के लिए thank you for watching this video, thank you to all Bighbull team, thank you.